हलो फ्रेंट्स वेलकम तो आर यूट्यूब चैनल मैंतेमेटिकल पार्ट्स चाला फ्रेंट्स इस इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है विच आप दी फॉल्लाइंग सीरीज आर कॉनवर्जेंट जो हमारा ऑप्शन नमबर ए है फ्रेंट्स उसके अंदर जो हमें सीरीज गिवन है वो है समेशन एड़ इकवल्स टू वन टू इंफिनीटी अंडरूट ऑफ टू एन स्कॉएर प्लस त्री डिवाइड बाइद बाइफ फाइव एन क्यूब प्लस वन तो फ्रेंट्स मैं इसे यू एन के एकवल मान के चल रहा हूं यू एकवल्स टू अंडरूट में नूमेरेटर में से N square common ले रहाू तो क्या बचेगा तो प्लस 3 by N square और जो मेरा डिनीनेटर में वहां से N accum मले रहा हूं तो 5 1 by Nq अफ यह सब्सक्वा सों नीचे केवलomme N फाएं को भार ले रहा हूं तो un equals to 1 upon under root n under root of 2 plus 3 by n square upon 5 plus 1 by n cube अब friends मैं vn मान रहा हूं 1 upon root n ठीक है अब मैं un upon vn अगर compute करूंगा friends तो उसकी value क्या आएगी देखो un upon vn जब मैं नकालूंगा तो 1 upon root n से 1 upon root n cancel हो जाएगा तो limit n tends to infinity un upon vn क्या आएगा जब आप यहाँ पर n को infinity पर भेज़ोगे तो 3 by n square कहा जाएगा 0 पर और 1 by n cube भी खाएगा 0 पर ठीक है तो हमें केवल under root of 2 by 5 मिलेगा तो इसकी value आजाएगी under root of 2 by 5 friends आप देख सकते हो कि un की सारी terms positive है और vn की भी सारी terms positive है ठीक है और limit n tends to infinity un upon vn क्या आ रहा है एक finite number आ रहा है ठीक है finite positive number आ रहा है तो मैं बोल सकता हूं by comparison test summation un and summation vn ये एक साथ converge करेंगे या फिर एक साथ diverge करेंगे हम जानते हैं friends कि summation 1 by root n ये कैसी series होती है divergent series तो जो मेरा summation un है वो भी क्या होगा divergent तो जो हमारा option number a है उसके अंदर जो हमारी series है वो divergent series है अब हम आते हैं friends option number b के ऊपर तो हमारा जो option number b है friends उसके अंदर हमें series given है summation n बराबर 1 to infinity n प्लस 1 की power n upon n की power n प्लस 3 by 2 ठीक है friends तो अब मैं un लेके चल रहा हूं n प्लस 1 की power n divided by अब इसे मैं ब्रेक करके लिख रहा हूं n की power n and n की power 3 by 2 अब friends देखो मैं ऐसे ऐसे भी लिख सकता हूं n प्लस 1 by n की power n और 1 upon n की power 3 by 2 ठीक है अब मैं vn consider करके चल रहा हूं friends 1 upon n की power 3 by 2 अब जब मैं un upon vn की value निकालूंगा friends तो आप देख सकते हो un क्या है अब मैं n से divide कर रहा हूं तो 1 plus 1 by n की power n 1 upon n की power 3 by 2 और मेरा क्या हो जाएगा यहां भी limit and tends to infinity आजाएगा जब आप n को infinity पर बेजोगे तो आप देख सकते हो friends की 1 upon n खाजाएगा 0 पर तो यह कहां पर जाएगा 1 पर और n तो infinity पर जाए रहा है तो यह वन की power infinity form बन जाएगी और वन की power infinity form को solve करना हम जानते हैं तो उसके लिए क्या formula होता है एक पावर जो हमारा 1 plus 1 by n स में से 1 minus करेंगे 1 plus 1 by n minus 1 multiply by n और limit n tends to infinity ठीक है तो मैं एक बार formula भी लिख देता हूं अगर किसी को doubt है friends तो अगर fx की power gx ठीक है limit x tends to a आपको इसकी value find out करनी है और आपका fx 1 पर tend हो रहा है और आपका gx infinity पर tend हो रहा है अगर यह वन की power infinity form बन रही है तब इसका formula होता है e की power limit x is tending to a fx minus 1 multiply by gx ठीक है तो यहाँ पर जो fx का role है वो 1 plus 1 by n ने play किया gx का role n ने play किया और a का role यहाँ पर infinity ने play किया ठीक है तो यह मतलब आप देख सकते हो बहुत easy है तो 1 plus 1 by n minus 1 क्या बच गया 1 by n 1 by n को n से multiply किया तो क्या बच गया friends 1 और limit n tends to infinity 1 क्या होगा यह तो 1 ही होगा क्योंकि यहाँ तो n की कोई term है ही नहीं तो limit n tends to infinity un upon vn इसकी वेलू आजाएगी आप देख सकते हो friends कि un की सारी टम्स पॉजिटिव है वी एन की सारी टम्स पॉजिटिव है limit n tends to infinity un upon vn एक finite positive नंबर आ रहा है तब summation un and summation vn एक साथ converge करेंगे या फिर एक साथ diverge करेंगे comparison test से तो हम जानते हैं friends की summation vn क्या है summation of 1 by n की power 3 by 2 यह मेरी convergent series होती है तो जो मेरा summation un वो भी converge करेगा तो हमारा जो option number b है friends उसके अंदर हमारी जो series है friends वो convergent series होगी अब हम आते हैं friends option नंबर c के ऊपर तो option number c में जो हमें series गिवन है वो गिवन है friends summation n बराबर 1 to infinity n square x 1 minus x square की power n और आपको जो x गिवन है वो 0 से लेकर 1 तक गिवन है तो friends इसके लिए मैं ratio test use करूंगा मैं un को equal लेके चल रहा हूं n square x 1 minus x square की power n आप देख सकते हो un plus 1 किसके equal होगा n plus 1 का whole square multiply by x 1 minus x square की power n plus 1 आप देख सकते हो un plus 1 upon un की value क्या हो जाएगी n plus 1 का whole square multiply by x 1 minus x square की power n plus 1 divided by n square multiply by x 1 minus x square की power n x से x cancel हो गया ठीक है और n plus 1 का whole square upon n का square इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं n plus 1 upon n का square और जब आप n से divide कर दोगे तो आपको अंदर क्या मिलेगा 1 plus 1 by n का whole square ठीक है और और 1 minus x square की यहां power n है यहां n plus 1 है तो जब आप divide कर दोगे तो उपर केवल एक power बच जाएगी 1 minus x square ठीक है अब जब आप limit n tends to infinity निकालोगे यहां यहां पर n को infinity पर जवाब बेज दोगे ठीक है तो आपको क्या मिलेगा तो आप देख सकते होगी n जब infinity पर जाएगा तो यह term 0 पर जाएगी तो 1 का square मतलब 1 होगा ठीक है तो limit n tends to infinity un plus 1 upon un इसकी क्या value हो जाएगी 1 minus x square अब हम जानते हैं friends ratio test से कि अगर limit n tends to infinity un plus 1 upon un अगर इसकी value less than 1 हो जाए ठीक है तो जो हमारी सीरीज है वो converge करती है और हमारी जो सीरीज है वो positive dumb की series होनी चाहिए तो आप देख सकते हो कि un आपका हमेशा positive होगा क्यों होगा positive क्योंकि n तो positive है एक्स भी positive दे रखा है और 1 minus x square हमेशा positive होगा अगर x की value 0 से लेकर 1 है तो वहाँ तो कोई doubt ही नहीं है अब आप देख सकते हो फ्रेंड्स की limit n tends to infinity un plus 1 upon un क्या आ रहा है 1 minus x square है तो आप जो 1 minus x square है यह आपका हमेशा less than 1 होगा friends अगर आपका x 0 से लेकर 1 के बीच में belong करता है और यह 0 से भी बड़ा होगा ठीक है तो 0 और 1 के बीच में अगर है तो हम बोल सकते हैं friends की comparison test जो हमारा है sorry friends जो हमारा ratio test है कि limit n tends to infinity un plus 1 upon un इसकी value अगर less than 1 आए तो मतलब जो हमारी series है वो क्या हो जाएगी convergent तो यहाँ पर क्या रहा है 1 minus x square जो की less than 1 है less than 1 क्यों है क्योंकि x 0 से 1 given है तो यह जो हमारी series है यह convergent series हो जाएगी तो option number b and option number c के अंदर हमें convergent series मिलेगी Thank you friends